तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शिव कुमार और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पत्ता गोभी की उन्नत खेती की A2Z संपूर्ण जानकारी यानी Cabbage farming. और जो आज की वीडियो है न केवल हम Step by step बताएंगे बल्कि विस्तार के साथ डिटेल के साथ बताएंगे कि बंद गोभी की आप उन्नत खेती किस तरीके से कर सकते हैं, यानी खेती कब और कैसे करना चाहिए, खाद का शेड्यूल, फर्टिगेशन के बारे में बात करेंगे बात करेंगे कितने प्रकार की फंगस आते हैं, कब आते हैं और स्पेशल इल्लियों का प्रकोप देखने के लिए मिलता है, उनको ऑर्गेनिक तरीके से भी कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, रासायनिक तरीके से हम बंद गोभी की उन्नत खेती कर सकते हैं। तो बस आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए और इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद उस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि आपको हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो हम विस्तार के साथ बात करने वाले हैं पत्ता गोभी की उन्नत खेती की A2Z संपूर्ण जानकारी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन्नत समय के बारे में। हमारे किसान भाइयों द्वारा काफ़ी ज़्यादा कॉमेंट्स आते हैं कि हमको जो उन्नत टाइम, अनुकूल सूटेबल टाइम है वो क्या है। बरसात के लिए आप मई, जून, जुलाई पर बंद गोभी की उन्नत खेती कर सकते हैं। इसके अलावा गर्मियों के लिए आप नवंबर, दिसंबर और जनवरी का जो टाइम है बहुत ही अनुकूल माना गया है। इस टाइम यदि आप बंद गोभी की खेती करेंगे तो काफ़ी अच्छा मुनाफा ले पाएंगे। बात करते हैं खेत तैयार, तो मैं आपको रेकमेंडेड करूंगा कि आप ऑर्गेनिक तरीके से ही, जैसे जैविक कंपोस्ट से ही, जैसे गोबर की खाद है, मुर्गी की खाद है, पकी हुई या फिर सड़ी हुई गोबर की खाद से ही आप खेत तैयार करें। अंतिम जुताई पर आप जैविक कंपोस्ट को एक ट्राली पूरे खेत पर बिखेर कर प्रति एकड़ की दर से अंतिम जुताई पर रोटोवेटर या हैरो से आप खेत को समतल करा लीजिए। लीजिए आपका खेत तैयार हो गया। बात करते हैं मिट्टी, तो उत्तम जल निकास वाली काली दोमट मिट्टी पर और लगभग काली पीली दोमट बालुई मिट्टी पर भी आप सफलतापूर्वक बंद गोभी की उन्नत खेती कर सकते हैं। लेकिन जो आपका खेत है मैनेजमेंट ठीक तरीके से होना चाहिए। यदि आप बरसात पर कर रहे हैं, उत्तम जल निकास वाली मिट्टी होना चाहिए, यानी बरसात हो जाती है तो तुरंत पानी निकल जाना चाहिए। ऐसा आपको मैनेजमेंट अपने खेत का कर लेना पहले चाहिए। बात कर लेते हैं टेम्परेचर यानी तापमान। तो जो बंद गोभी पत्ता गोभी की एक ऐसी फसल है जो अधिक पाला भी सहन कर लेती है, यदि थोड़ा हाई टेम्परेचर भी हो जाता है तो यह आसानी से मैनेज कर लेती है, यानी अधिक ठंड का इसमें प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन जो अनुकूल टेम्परेचर है 12 डिग्री सेल्सियस से लेके 25-30 डिग्री सेल्सियस बहुत ही उन्नत माना गया है। इस जो टेम्परेचर 12 से 25-30 यह अच्छे तरीके से आपकी फसल ग्रोइंग हो पाती है। बात करते हैं उन्नत किस्मों के बारे में, तो मैं आपको 3 से 4 वैरायटी के बारे में बताने वाला हूं जो पत्ता गोभी की आप सफलतापूर्वक खेती करने के लिए इन किस्मों का चयन कर सकते हैं। यदि आपके हिसाब से और भी बढ़िया हाइब्रिड की वैरायटी बेस्ट हो तो आप उनका चयन कर सकते हैं। जैसे महिको की माही क्रांति नंबर 18, यह भी बढ़िया वैरायटी है। इसके अलावा गोल्डन सीड्स जो गुड्डी आती है, गुड्डी वॉल पैंसठ, यह भी काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा सेवन ईस्ट का इंदू, यह भी एफ वन हाइब्रिड है। इसका जो पत्ता गोभी का साइज़ है ये भी काफ़ी अच्छा आता है। और जो मैं वैरायटी बता रहा हूँ इनको आप आसानी से मार्केटिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके अलावा जो सेमिनिस की इंदू के अलावा नामधारी की पत्ता गोभी आती है cabbage एन एस एक सौ तिरासी, यह भी बढ़िया है। और सिजेंटा कंपनी की B C nineteen F one hybrid, यह भी काफ़ी बढ़िया है। सिजेंटा की बी सी नब्बे एफ वन, ये भी काफ़ी बढ़िया हाइब्रिड है। और आपके एरिया में जो बढ़िया वैरायटी हो आप उसका चयन कर सकते हैं। मैंने चार से पाँच वैरायटी के बारे में बताया। इनका जो उत्पादन है, इनका जो पत्ता गोभी का साइज़ है, ग्रीननेस है, डार्क ग्रीन रहते हैं और काफ़ी यह काफ़ी अच्छी मार्केटिंग में काफ़ी अच्छी है। तो इसलिए हम लोग इनका लग, इन इन्हीं वैरायटी का चयन करते हैं। तो आप अपने हिसाब से वैरायटी का चयन कर सकते हैं। बात करते हैं प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता एक एकड़ पर, और जो मैं खेती का पूरा शेड्यूल बता रहा हूँ ये प्रति एकड़ की दर से ही आपको नॉलेज मिलने वाला है। बात करते हैं प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता, तो 80 से लेके 100 ग्राम के आसपास एक एकड़ पर सीड्स की रिक्वायरमेंट होती है। और यदि देखा जाए प्रति एकड़ पौधे की ज़रूरत तो तीस हज़ार से चालीस हज़ार प्लांट्स एक एकड़ पर लग जाते हैं। देखिए आप ज़्यादा डिस्टेंस आगे चल के बात करेंगे कि प्लांट्स प्लांट डिस्टेंस कितना रखना चाहिए, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा डिस्टेंस आप मत रखें तो तीस से चालीस हज़ार प्लांट्स आप आसानी से एक एकड़ पर लगा सकते हैं। बीज उपचार, आप बीजों को उपचार जरूर करें। देखिए बंद गोभी एक ऐसी फसल है, नर्सरी तैयार करनी पड़ती है, तो नर्सरी तैयार 25 से 30 दिनों में हो जाती है। और बीज उपचार आप जरूर करें। Mancozeb और carvendazim युक्त fungicide से आप बीजों को उपचार कर सकते हैं। बात करते हैं, देखिए नर्सरी 25 से 30 दिनों में तैयार हो जाती है। 30 दिन से अधिक की नर्सरी नहीं होना चाहिए, नर्सरी को लेट नहीं करना चाहिए लगाने में। और बात करते हैं ट्रांसप्लांट, रोपण प्रक्रिया, यानी 25 से 30 दिनों में आपका पौधा नर्सरी तैयार हो जाती है। रोपाई जहां भी आपको करना है या फिर जहां से आप प्लांटेशन निकाल रहे हैं, जहां प्लांटेशन करना है, तो वहां पर नमी होना बहुत ही ज़रूरी है। और जिस गड्ढे पर आपको रोपाई करनी है, प्लांटेशन करनी है, वहां पर आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह खाद को दस दस ग्राम प्रति गड्ढे के हिसाब से खाद को, एन पी के खाद को देकर आप प्रति गड्ढे प्लांटेशन कर दीजिए। बात करते हैं सिंचाई। देखिए सिंचाई की अगर आवश्यकता की बात की जाए तो छः से सातवें दिन आप सिंचाई करते रहें, अंतराल पर छः से सात सात दिनों के अंतराल पर सिंचाई करते रहें। ड्रिप सिंचाई कर रहे हैं तो रोज़ाना या फिर एक दिन छोड़ एक दिन भी आप एक से डेढ़ घंटे पानी चलाएंगे तो भी आप आसानी से सिंचाई कर पाएंगे। बात करते हैं ग्रोथ के लिए प्रमोटर। देखिए ग्रोथ के लिए प्रमोटर, और उससे पहले बात करते हैं प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस। पौधे से पौधे की दूरी हमको रखनी चाहिए एक फीट, एक फीट से कम ना रखें आप, एक फीट से डेढ़ फीट जा सकते हैं, लेकिन जो पौधे का डिस्टेंस है एक फीट बढ़िया है। और कतार से कतार की भी दूरी आप एक से डेढ़ फीट रख सकते हैं, तो यह डिस्टेंस बढ़िया रहता है। बात करते हैं ग्रोथ के लिए प्रमोटर। हम जैसे ही मतलब प्लांटेशन कर देते हैं, हमको लगता है हमारी जो फसल है थोड़ी सी अच्छी ग्रोइंग हो, तो ऑर्गेनिक के लिए आप धानुका का धनजाइम गोल्ड आता है, उसको आप 20 से 25 दिनों की जब फसल होती है तब आप स्प्रे कर सकते हैं। 200 से 300 एम एल एक एकड़ पर 200 लीटर पानी पर आप छिड़काव कर सकते हैं। आइए जानते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, यानी कीट प्रकोप और नियंत्रण। देखिए, बंद गोभी यानी पत्ता गोभी की एक ऐसी फसल है जो प्रारंभिक अवस्था में ही इल्लियों का प्रकोप देखने के लिए मिलता है और यह प्रकोप इतना खतरनाक होता है कि यदि हम समय रहते नियंत्रण ना किए ना करें या फिर ना किया जाए तो हमारी पत्ता गोभी की फसल को इल्लियाँ पूरी तरह से नष्ट कर देंगी, बर्बाद कर देंगी, मतलब आप कुछ भी उससे कमाई नहीं कर सकते हैं। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक और काफ़ी ध्यान से सुनिए। इल्ली कई प्रजातियों की इल्ली पाई जाती हैं, पत्तों खाने वाली इल्लियाँ होती हैं, तंबाकू इल्ली, लूपर, सुंडी, कई प्रकार की जो कई प्रजातियों की इल्ली पाई जाती हैं। इसके अलावा रस चूसक कीट, सफ़ेद मक्खी, लार्वा, ग्रीन Cabbage और worm aphid, diamond back moth, cabbage loopers और भी कई प्रकार के जो रस चूसने वाले कीटों का भी प्रकोप देखने के लिए मिलता है। लेकिन सबसे जो खतरनाक प्रकोप देखने के लिए मिलता है वो होता है लूपर्स का, इल्ली का और तंबाकू इल्ली का। कई प्रजातियों की इल्ली पाई जाती हैं, तो उनको आप एक साथ नियंत्रण कर सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह टॉपिक आपके लिए, तो कृपया ध्यान से सुनिए। पत्ता गोभी की एक ऐसी फसल है जिसे पत्ता को खाने वाली कई प्रकार की इल्लियाँ पाई जाती हैं। तो स्पेशल लगभग सभी कीट और स्पेशल इल्लियों को नियंत्रण करने के लिए, लूपर्स को और भी तरह तरह की इल्लियों को नियंत्रण करने के लिए एक बहुत ही स्पेशल शानदार रिजल्ट देने वाली इंसेक्टिसाइड है, जिनका स्प्रे हम लोग खुद करते हैं। सोमिटोमो केमिकल्स इंडिया लिमिटेड की एक आती है सुमीप्रोम पट, 300 एम एल एकड़ पर स्प्रे करना है, जिसे काला घोड़ा के नाम से भी जाना जाता है। सुमी प्रेम पट इंसेक्टिसाइड को आपको 300 एम एल एक एकड़ की दर से स्प्रे करना चाहिए जब आपकी फसल 40-50 दिन से ऊपर की हो। देखिए, एक बात मैं आपको और बता दूं कि कोई फसल है और मान लो आपकी बंद गोभी की ही फसल है और आपको पंद्रह दस पंद्रह दिन की हुई है और आप इल्ली का प्रकोप आपकी फसल पर देखने के लिए मिल गया है, तो ऐसी कंडीशन हमारी फसल छोटी है तो हम सुमी प्रेमपट इंसेक्टिसाइड को तो 300 एम एल एक एकड़ पर स्प्रे नहीं कर सकते हैं, तो उसी को हम 100 एम एल एक एकड़ पर स्प्रे कर देंगे। यानी कोई फसल को इल्ली का प्रकोप है या कीटों का प्रकोप है तो फुल डोज ना स्प्रे करके हम आधे से आधा डोज को स्प्रे करना चाहिए। यानी एग्जाम्पल के लिए कोई डोज है जिसको हमको 300 एम एल एक एकड़ की दर से स्प्रे करना चाहिए, यदि हमारी कोई फसल छोटी है तो हमको उस डोज को 300 एम एल स्प्रे ना करके 100 एम एल एक एकड़ पर स्प्रे करना चाहिए। इस एग्जाम्पल से आप आसानी से समझ गए होंगे कि किसी भी कीटनाशक को फसल छोटी है तो कम डोज का ही हमको छिड़काव करना चाहिए। तो ध्यान रखना है आपको जो 300 एम एल एक एकड़ पर स्प्रे करना चाहिए काला घोड़ा इंसेक्टिसाइड को, जो सोमिटोमो केमिकल्स की सुमी प्रेमपट इंसेक्टिसाइड आती है।
इसके अलावा एफएमसी की रोगोर insecticide आती है, जो मुख्य रूप से रस चूसने वाले कीट जैसे एफिड है, मिलीबग है, हॉपर्स है, जैसिड है, थ्रिप्स है, केवल रस चूसने वाले कीट हैं, वाइट फ्लाई है, तो उसको आपको 150 ml एक एकड़ पर स्प्रे करना चाहिए एफएमसी की रोगोर insecticide को। लगभग सभी प्रकार की इल्लियों को एक साथ नियंत्रण करने के लिए सबसे पावरफुल दवाई बता रहा हूँ। एफएमसी की वेनविया insecticide को आपको 180 ml एक एकड़ पर स्प्रे करना चाहिए 200 लीटर पानी पर, जो लगभग सभी प्रकार की इल्लियों को, पत्तों को खाने वाली इल्लियों को आसानी से नियंत्रण कर लेती है। इसके अलावा यूपीएल कंपनी का एटाबेरॉन insecticide आता है 300 ml एक एकड़ पर, या फिर अदामा इंडिया कंपनी का अदामा इंडिया कंपनी का प्लेथोरा insecticide आता है, उसको 250 से 300 ml एक एकड़ पर स्प्रे करना चाहिए। अब मैंने 3 से 4 दवाइयों की, 5 दवाइयों के नाम बताए हैं, 4-5 दवाइयों के नाम बताए हैं। आपके यहाँ जो उपलब्ध हो आप उसको स्प्रे कर सकते हैं आसानी से। आप पत्तों को खाने वाली इल्लियों को और रस को चूसने वाले कीटों को आप आसानी से, प्रकोप को आसानी से नियंत्रण कर सकते हैं। बात करते हैं फंगस नियंत्रण के बारे में। तो अगर फंगस की अटैक की बात की जाए तो लीफ स्पॉट आता है, powdery mildew, downy mildew, damping off, anthracnose और ब्लाइट से रिलेटेड लगभग कई प्रकार के फंगस आते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आपको 2 से 3 fungicide के नाम बताने वाला हूं, जिनको आप एक ही बार पर आसानी से नियंत्रण कर सकते हैं। जैसे आपकी फसल पर लीफ स्पॉट्स है, डाउनी मिल्ड्यूड है, पाउडरी मिल्ड्यूड है, एंथ्रेक्नोसिस है, तो आप यूपीएल कंपनी का अवांसर ग्लो fungicide आती है, 400 ग्राम आपको 200 लीटर पानी पर एक एकड़ की दर से स्प्रे करना चाहिए जब भी आपकी फसलों पर फंगस लगे हुए हैं। इसके अलावा नागार्जुन कंपनी का Index fungicide आता है, एक एकड़ पर आपको 300 ग्राम स्प्रे करना चाहिए 200 लीटर पानी पर, यह भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट देता है। इसके अलावा सिजेंटा का क्रिस्टल का जो सिजेंटा का स्कोर fungicide आता है, 200 ml एक एकड़ पर स्प्रे यदि आप करेंगे तो आप आसानी से जो मैंने फंगस बताए हैं या फिर आपकी बंद गोभी, Patta gobhi की फसल पर फंगस का अटैक है तो आसानी से इन 3 fungicide को स्प्रे करके, किसी भी एक को स्प्रे करके आप आसानी से नियंत्रण कर सकते हैं। कब स्प्रे करना है? जब भी हमारी फसलों पर प्रकोप देखने के लिए मिल रहा है फंगस का। इसके अलावा बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे आवश्यक, सबसे अनिवार्य खाद का शेड्यूल यानी फर्टिगेशन शेड्यूल्स के बारे में। अब मैटर नहीं करता है कि आप ड्रिप सिंचाई से खेती कर रहे हैं या फिर सिंपल तरीके से खेती कर रहे हैं, आपको खाद देना तो बहुत ही ज़रूरी होता है, तब जाके आप उत्पादन ले सकते हैं। आप ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं तो गोबर की खाद है, जैव बैक्टीरिया है, ऐसी और भी तरह तरह की खाद को देना पड़ता है। यदि रासायनिक की तरफ जाया जाए तो देखा जाए कि देखिए खाद का शेड्यूल समझने से पहले 90 दिन में यह हार्वेस्टिंग के लिए 75, 80, 90 दिनों में यह जो आपकी फसल है हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है, यानी आपकी बंद गोभी पूरी तरह से कटाई के लिए तैयार हो जाती है और आप आसानी से मार्केटिंग कर सकते हैं। तो जैसी आपकी फसल 10 से बारहवें दिन की होती है, यानी जैसी आपकी फसल रोपाई से, यानी जिस दिन आपने रोपाई किया है उस दिन से दसवें दिन की आपकी फसल होती है, तो आपको देना है तीन किलोग्राम एन पी के घुलनशील खाद को बारह इकसठ जीरो घुलनशील खाद को ड्रिप पर छोड़ दीजिए। यदि आप सिंपल तरीके से कर रहे हैं तो जड़ों के पास छोड़कर पानी नोजल की सहायता से स्प्रिंकलर से सिंचाई से आप, आप सिंचाई कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं जैसे हमारी फसल 20 दिन की होती है, 20 दिन रोपाई से, तो 4 किलोग्राम हमको एन पी के घुलनशील खाद उन्नीस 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 लेना है और 2 किलोग्राम हमको सूक्ष्म पोषक तत्वयुक्त खाद को ड्रिप पर या फिर सिंपल तरीके से देकर पानी चला देना है। इसके अलावा जैसे ही हमारी फसल तीसवें दिन की होती है रोपाई से, तो हमको सल्फर युक्त खाद को लेना है 5 किलोग्राम और ह्यूमिक एसिड युक्त खाद को लेना है 2 किलोग्राम और एन पी के खाद 3 किलोग्राम हमको लेना है। सत्रह चवालीस जीरो जीरो खाद को ड्रिप पर भी छोड़ सकते हैं या फिर आप जड़ों के पास देकर पानी चला दीजिए। इसके अलावा चालीस दिन की हमारी जब फसल होती है तो हमको जीरो बावन चौंतीस एन पी की घुलनशील खाद को लेना है 3 किलोग्राम और इसके अलावा 20 किलोग्राम हमको यूरिया लेना है घुलनशील खाद को। याद रखना है चालीस दिन आपको जीरो बावन चौंतीस एन पी की घुलनशील खाद को लेना है और 20 किलोग्राम आपको लेना है यूरिया। इन दोनों को मिक्स करना है और जड़ों के पास देना है या फिर आप ड्रिप पर छोड़कर पानी चला दीजिए। इसके अलावा हमारी फसल पचासवें दिन की होती है रोपाई से, तो हमको 10 किलोग्राम कैल्शियम नाइट्रेट युक्त फर्टिलाइजर्स को लेना है और बोरॉन युक्त खाद को 3 किलोग्राम लेना है, ड्रिप पर छोड़ सकते हैं। इसके अलावा जैसे ही हमारी फसल 60 दिन की होती है रोपाई से, तो इफ्को कंपनी की सागरिका दानेदार आती है उसको लेना है और पाँच किलोग्राम हमको पाँच किलोग्राम हमको दानेदार खाद लेना है सागरिका और 8 किलोग्राम हमको S S P single super phosphate powder वाली जो पाउडर फॉर्म में आती है उसको लेना है और हमको ड्रिप पर छोड़ देना है या फिर सिंपल तरीके से छोड़ देना है। इसके अलावा जैसे हमारी फसल 70 से पचहत्तर दिन की होती है तो एन पी के घुलनशील खाद जीरो जीरो पचास को 5 किलोग्राम लेना है और सूक्ष्म पोषक तत्व युक्त खाद को 5 किलोग्राम लेकर ड्रिप या सिंपल तरीके से छोड़कर पानी चला देना है। इसके अलावा जैसे ही हमारी फसल 90 दिन के आसपास की होती है, फिर 90 दिन से आसपास ही समझ लो 90 दिन की, या फिर अंतिम खाद आप समझ लीजिए कि आपको 20 किलोग्राम आपको लेना है यूरिया और 8 किलोग्राम आपको लेना है single super phosphate powder form वाली आती है उसको लेकर पानी चला देना है या फिर ड्रिप पर छोड़ देना है। देखिए एक बात आप बिल्कुल ध्यान में रखिए, कोई भी चैनल वाला हो या फिर कोई भी हो, देखिए पहले तो फसल को देखा जाता है, यानी आवश्यकता अनुसार ही हमको फर्टिगेशन करना चाहिए। यदि आपकी फसल पर्याप्त मात्रा पर हरी भरी है, मतलब कोई भी पोषक तत्वों की कमी नहीं दिख रही है, तो आप जो खाद को कम भी मात्रा पर दे सकते हैं। तो आवश्यकता अनुसार ही हमको फर्टिगेशन करना चाहिए, इस बात को आप ध्यान पर रखिएगा। इसके अलावा ऑर्गेनिक खेती यदि आप करना चाहते हैं, कीटों को नियंत्रण करना चाहते हैं, तो नीम की पत्ती का काढ़ा बनाइए और गौमूत्र को मिक्स करके आप 15 लीटर पानी पर 200 एम एल की दर से आप स्प्रे कर दीजिए 15 लीटर पानी पर। इसके अलावा सुरक्षा सावधानी और देखरेख।
कृपया ध्यान दीजिएगा, सुरक्षा सावधानी और देखरेख। देखिए, बंद गोभी पत्ता गोभी की एक ऐसी फसल है जो आप हो सके तो कम से कम फर्टिगेशन पर भी आप अच्छा खासा मुनाफा ले सकते हैं। आप केवल यूरिया खाद को पंद्रह पंद्रह दिनों के अंतराल पर देकर भी एक अच्छी खेती कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप आपकी फसल ग्रोइंग नहीं हो रही है तो उसी के अनुसार ही आप फर्टिगेशन करें मेरे हिसाब से। और यदि आप सुरक्षा सावधानी की बात की जाए तो एक बंद गोभी पत्ता गोभी की एक ऐसी फसल है जो इल्लियों का प्रकोप काफ़ी बड़ी मात्रा पर देखने के लिए मिलता है, हॉपर्स का बड़ी मात्रा पर प्रकोप देखने के लिए मिलता है। तो ऐसी कंडीशन में हमको जो मैंने दवाइयाँ तीन से चार दवाइयाँ बताई हैं, आपको तीन सौ एम एल एक एकड़ पर स्प्रे नहीं करना है। जब आपकी फसल छोटी अवस्था में हो, प्रारंभिक अवस्था में हो, उसी डोज को आप आधे से आधा करके स्प्रे करें। एग्जाम्पल के लिए कोई आपकी फसल छोटी है और इल्लियों का प्रकोप भी है तो मान लो कोई दवाई तीन सौ एम एल की दर से स्प्रे की जाती है तो आपकी फसल छोटी है तो आप उसको सौ एम एल की दर से ही स्प्रे करना चाहिए। तो इस एग्जाम्पल से आप आसानी से समझ गए होंगे कि किसी दवाई को यदि फसल छोटी है तो कम मात्रा पर स्प्रे करना चाहिए, क्योंकि फसल हमारी छोटी होने के साथ साथ पत्ते कोमल होते हैं, इसलिए कोई भी फसल पर दवाई नुकसान नहीं करना चाहिए, कम मात्रा पर स्प्रे करना चाहिए। तो लूपर्स इल्ली का प्रकोप प्रारंभिक अवस्था में न केवल प्रारंभिक अवस्था में देखने के लिए मिलता है बल्कि पूरी जीवन चक्र पर। तो आप जो मैंने दवाइयाँ बताई, जब भी आपको ऐसा प्रकोप देखने के लिए मिले इल्लियों का, आप आठवें दसवें या पंद्रह पंद्रह दिनों के आठ आठ दस दस दिनों के अंतराल पर भी आप दवाइयों को स्प्रे करते रहें। तो ऐसा करके आप आसानी से सुरक्षा के साथ साथ देखरेख भी आवश्यकता होती, बरसात में कर रहे हैं तो आप देखिए पच्चीस से तीस दिनों में आपकी नर्सरी प्लांटेशन तैयार हो जाता है। आप जो बंद गोभी की फसल है, अंगेती फसल लेने की कोशिश करें। जो मैंने वैरायटी बताई, काफ़ी अच्छा उत्पादन है, काफ़ी अच्छा उपज है। और आप ध्यान रखें कि कम से कम कॉस्ट पर ही बंद गोभी पत्ता गोभी की फार्मिंग अच्छे से खेती करने की कोशिश करें, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और बंद गोभी की जो खेती है, हमारे जो किसान भाई, युवा किसान भाई हैं, आसानी से कर सकते हैं। यदि इसका इसकी खाद की बात की जाए तो जैविक कंपोस्ट जो मैंने खाद बताई, कम खाद पर भी आप आसानी से फर्टिगेशन करके हमारे युवा किसान भाई आसानी से खेती कर सकते हैं। तो बंद गोभी पत्ता गोभी एक ऐसी फसल है जो मई जून पर भी, मई पर भी आप नर्सरी तैयार करके एक अच्छा मुनाफा ले सकते हैं, अच्छे से खेती कर सकते हैं। कई प्रकार के फंगस आते हैं, यदि मैंने fungicide बताई हैं उसके अकॉर्डिंग आप स्प्रे करेंगे तो न केवल कम से कम से कम लागत, एक ऐसी जो बंद गोभी की एक ऐसी फसल है जिसमें कॉस्ट कोई ज़्यादा नहीं होती, आप ड्रिप लगा रहे हैं, मल्चिंग पेपर भी लगा रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा आप ओपन फील्ड भी कर सकते हैं बिना मल्चिंग पेपर के बंद गोभी को और गोभी को।
बंद गोभी, पत्ता गोभी, फूल गोभी एक ऐसी फसल जो कम लागत में, बार बार कह रहा हूँ कि कम से कम लागत पर आप ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा लेने की कोशिश करें। और स्पेशल जो कीट का प्रकोप आता है, स्पेशल लूपर्स इल्ली बड़ी मात्रा पर आता है और काफ़ी ज़्यादा हमारे किसान भाई परेशान भी हो जाते हैं। तो मैंने जो दवाइयाँ बताई, स्पेशल बताई हैं, मैंने खुद रिजल्ट लेने के बाद आपको जानकारी शेयर कर रहा हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने cabbage A to Z farming step by step जानकारी देने की कोशिश की। यह जानकारी बहुत ही अच्छी लगती है तो आप कुछ भी सहयोग करने की कोशिश ना करें, केवल हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो मिलते हैं ऐसे और भी इंटरेस्टिंग धमाकेदार टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फसलों का ख्याल रखिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Bye bye.